बहुत अच्छी एक वाइब आती है यार जब मैं मंदिर आता हूँ ना कहीं। चल रहा विशु है नहीं चल रहा? ये ऐसा बनाया था गाइस ऐसे पहले, अब तो इधर गाइस इतनी बड़ी बोली बना दी है। गाइस जो हमारी बकरियां मरी थी ना दो, वो इस वाले पेड़ को खा के मरी थी। ये क्या है इसमें क्या है? देखिए गाइस कुछ ऐसे करते हैं हमारे इधर काम पहाड़ों में। आज इन लोगों ने गाइस सोचा कि जोनी तो खाएगा नहीं और हम लोग खा लेते हैं। वो खेत तो हो गया, अब ये करना है। फिर इसके बाद गाइस हम देखेंगे अगर नीचे वाला बारिश ना लगी तो वो भी कर देंगे, तो वो भी कर देंगे। ये क्या कर रहा भाई? हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे एक नए व्लॉग में। गाइज अभी बज रहे हैं सुबह के 9:20 हो रहे हैं और गाइज अभी मैं उठ रहा हूँ यार। आज ना बहुत ज़्यादा लेट हो गया यार उठने को। आज मंडे है तो आज मेरा फास्ट भी है। मैंने ना गाइज 5 बजे का अलार्म रखा था, लेकिन कुछ पता ही नहीं चला यार। मैंने सोचा अभी 5 नहीं बजे हैं और देखा तो बाहर देखो कितनी ज़्यादा धूप लगी है भाई। बाकी चलो चाय पीते हैं, फिर उसके बाद चलते हैं शिवजी भगवान के मंदिर नहा होके। तो फाइनली गाइज अभी सुबह के 10 बज चुके हैं। बाकी मैंने पूजा पाजा भी कर ली है घर की। अभी मैं जाऊंगा मंदिर और ऊपर देखो विशु पशु लेके भी आ गई यार। और गाइज मेरे लिए मम्मा ने आलू भी बना लिए हैं, तो मैं सोच रहा हूँ पहले आलू खा के जाऊँ, फिर मजे से शिवजी भगवान के दर्शन करूंगा। बाकी आलू रखे हैं मेरी रूम में, तो चलिए वो खा लेता हूँ पहले, फिर उसके बाद जाऊँगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा भूख लग रही है गाइज। और देखो आलू कितने हैं भाई, इतने ज़्यादा आलू हैं मम्मा ने बनाए हुए कि मम्मा जाएगी अभी पशु बांधने। गाइज जब भी मेरा व्रत होता है ना तो मम्मा यार इसी बर्तन में देती है मेरे को आलू भर के। भाई आधा किलो आलू होंगे ये। ओए चल, कहाँ आ गया भाई, चल चल चल, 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 पकड़ पकड़। ये भी विशु के साथ जाता रहता है पशुओं के साथ, मेरे साथ नहीं जाता गाइस। वो आ गया बकरा, चल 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 चल। बस गाइस इतने से खाऊंगा, बाकी तो आके खाऊंगा यार। और गाइज मेरे को ना पिछले वाले व्लॉग में आप लोगों ने बोला कि इस वाले बर्तन में दूध नहीं चढ़ाते। गाइज वो बात सच थी यार, मैंने यूट्यूब पे देखा तो इस वाले बर्तन में कभी भी दूध नहीं चढ़ाना चाहिए, क्योंकि अगर इसमें हम लोग दूध डालेंगे ना तो जहर के बराबर हो जाता है वो। तो ठीक है गाइज, आप लोगों से बहुत कुछ सीखने को मिल रहा मेरे को। बाकी गाइज मम्मा पका रही है अभी फुलके। मम्मा दूध डाल दो। हाँ इसमें रख दूंगा गाइज, गिलास ही है, इसमें डाल दो। वही इतना दूध क्या करूँगा मैं, इसमें डाल दो, बीच में रख दो। तो चलिए गाइज हर हर महादेव, चलो चलते हैं मंदिर। और आज मैं ना ऊपर वाले मंदिर जाऊंगा, वो जो आपको पीछे सामने जगह दिख रही है ना हमारे घर के जस्ट ऊपर, तो उधर जाऊंगा। बाकी आज का मौसम कुछ ऐसा हो रहा है गाइज, देखो सही तगड़ा मौसम हो रहा है यार पहाड़ों पर। ये देखो गाइज भेड़ बैठ रखी यार, इसको काफ़ी ज़्यादा गर्मी लग रही है भाई, पर इनको ज़्यादा ही गर्मी लगती है गाइज। गाइज घर के ऊपर पहुंच गया हूँ और इतनी ज़्यादा इधर गर्मी हो रही ना भाई, मतलब हवा भी नहीं चल रही जंगल में। और एक तो रास्ता भी खड़ा है ना, अगर ऐसे होता ना प्लेन रास्ता तो मैं चल सकता है भाई यार, खड़े रास्ते में काफ़ी ज़्यादा गर्मी लगती है। ये शॉर्टकट रास्ता है, वैसे रोड से रास्ता था उधर, पर मेरे को काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है यार रोड से आने में, तो मैंने ये शॉर्टकट रास्ता ही अपनाया। वैसे 5 मिनट के बाद मैं मंदिर पहुँचने वाला हूँ गाइस, तो मिलता हूँ मैं उधर जाके आपको, ठीक है। पहुँच गया मैं मंदिर, ये रहा सामने मंदिर। तो चलो शिवजी भगवान के दर्शन करते हैं, हर हर महादेव। अब मैं इधर से पानी भरूंगा और जल दूंगा शिवजी भगवान को। भाई मम्मा ने बहुत बड़ा गिलास भर के दिया है।
तो चलिए गाइज मैंने कर लिए हैं दर्शन शिव जी भगवान के, और साथ में बड़ वृक्ष को मैंने जल भी चढ़ा दिया है। बाकी चलो चलते हैं। और बहुत अच्छी एक वाइब आती है यार जब मैं मंदिर आता हूँ ना कहीं, बहुत एक अच्छा यार, मतलब बहुत अच्छा लगता है अंदर से। ठीक है बोले बाबा जी मैं जा रहा हूँ अब घर, रक्षा करना साथ रहना। चलिए गाइज अब चलते हैं, मैं थोड़ा पानी पीऊँगा, पर मैं आपको बोली दिखाता हूँ यार इधर कितनी बड़ी बोली है। ये देखो, देखना गाइज कितनी बड़ी बोली है। पहले ना इसमें गाइज छोटा सा इधर एक वो होता था, मतलब पानी पीने के लिए, हमारे Dogri लैंग्वेज में उसको बोलते हैं कि पनेरू, पनेरू बनाया होता है गाइज। मैं आपको बताता हूँ कैसा था, ये ऐसा बनाया था गाइज ऐसे पहले। अब तो इधर गाइज इतनी बड़ी बोली बना दी है भाई, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी है इस बोली का कसम से। ऊपर छत बनाई है ताकि कबाड़ा कबूड़ा ना पड़े नीचे। तो चलो थोड़ा सा पानी पीते हैं, फिर उसके बाद गाइज चलते हैं घर। भाई डर लगता है यार। तो चलिए गाइज चलते हैं, हर हर महादेव। यह बोले बाबा जी। गाइज पीछे पूरा ये जंगल पड़ा है, इधर सिर्फ ना एक घर है ये सामने, बाकी तो गाइज इधर पूरा जंगल ही है, सिर्फ एक घर है, वो भी नीचे से आ रखे हैं, नहीं तो पहले इधर कोई भी नहीं रहता था। पहले इधर ऐसे ही आने जाने का रास्ता था, तब इन्होंने छोटी सी वो बनाई थी, अब इन्होंने काफ़ी ज़्यादा बड़ी बोली बना रखी है। गाइस जो हमारी बकरियां मरी थी ना दो, तो वो इस वाले पेड़ को खा के मरी थी। इसको बोलते हैं हमारी लैंग्वेज में गाइस ओला। तो ये यार इसका ना कोई भी इलाज नहीं होता, एक बार अगर बकरी खा लेना उसके बाद बीमार हो जाए तो फिर मरना ही मरना है बकरी ने। कुत्ता ना पड़े, क्या चक्कर है भाई। गाइस फाइनली पहुंच गया मैं घर, और दादी खा रही है इधर खाना। ये क्या है इसमें, इसमें क्या है ये? है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है गाइस। तो चलो अब लेटते हैं। अब गाइस मेरे को ना एक काम है, मेरे को अपना व्लॉग एडिट करना है, क्योंकि काफ़ी दिन से मैं पता क्या कर रहा हूँ, मेरे ना ऐसे ऐसे बोरियत सी होती है यार एडिटिंग करके। तो मैं रात को थोड़ी सी अगर एडिटिंग करूँ ना 2-3 मिनट भी, उसके बाद नींद आती है, फ़ोन भी ऐसे ही पड़ा रहता है और मैं सो जाता हूँ। और रात को भी कुछ ऐसा ही हुआ था यार मेरे साथ, 12-1 बजे मैंने एडिटिंग करी, मतलब 3-4 मिनट की मैंने एडिटिंग कर रखी है, वो भी ऐसे ही मतलब मन मार के। बाकी चलो मैं कर लेता हूँ यार, फिर आपको तभी तो व्लॉग देखने को मिलेंगे। तो उसके बाद फिर मैं मिलता हूँ आपको गाइज एडिटिंग करने के बाद। तो फाइनली गाइज अभी शाम का टाइम हो गया और अभी मैं पी रहा हूँ दूध, क्योंकि यार सुबह से मैंने कुछ भी नहीं खा रखा, सिर्फ वो आलू ही खाए थे जो आपने पीछे व्लॉग में देखे। तो इसके बाद गाइज अभी हम लोग जाएंगे खेत में, आज बैल जोतेंगे, और जो नया बैल ला रखे ना आज उसको फर्स्ट टाइम हम खेत में लेके जा रहे हैं। बाकी ये देख विशु तो छुड़ा के आ गई है बैल पापा के साथ। चल रहा विशु है नहीं चल रहा? कम कम कहाँ चल तो रहा है ना, बैठ तो नहीं रहा।
और मम्मा को देखो गाइस, मम्मा ने ना दूध दे दिया मेरे को दादी से छुप के। अगर दादी के सामने दूध देती है ना मम्मा मेरे को, दादी ना बहुत गाइस चिल्लाती है कसम से। कल के व्लॉग में आपने देखा होगा, बट दिल से सही है यार, जो बंदा ना जुबान से ऐसा होता है ना गाइस, वो दिल का बहुत ज़्यादा साफ होता है। तो गाइस वो देखो पापा ने वो बैल जोत रखे, तो चलो चलते हैं। गाइस अभी मौसम भी देखो यार कितना ज़्यादा बारिश वाला हो गया है। बाकी पापा ने ये वाला खेत भी कर दिया इसका काम, और अभी इधर जोत रखे बैल, ये भी आधा देखो खेत वो कर दिया। बाकी पशु भी आज गाइस इधर ही लगाए हम लोगों ने साथ ही। और गाइस ये वाला खेत में भी हम मक्की बोएंगे और नीचे वाले खेत में मक्की बोएंगे। उसके नीचे जो खेत है ना उधर हम धान लगाएंगे। और इधर हम लोगों ने आग लगा रखी है ताकि ये जो कांटे कूटे हैं ना वो खेत में नहीं आए, मतलब हमारे पाँव में नहीं लगे और बैलों के पाँव में भी ना लगे। तो चलिए गाइज मैं पकड़ता हूँ पापा से लेके बैल, फिर उसके बाद देखते हैं कैसा चलता है बैल यार नया। गाइज बहुत ज़्यादा थक गया यार, ये देखो पूरा खेत जोड़ दिया मैंने। बाकी सही है यार, बैल तो सही है कसम से, तगड़ा चल रहा। गाइज वो खेत तो हो गया, अब ये करना है। फिर इसके बाद गाइज हम देखेंगे अगर नीचे वाला बारिश ना लगी तो वो भी कर देंगे। फिर उसके बाद नीचे हमने वो देने हैं धान बोने हैं, तो वो भी कर देंगे। ये क्या कर रहा भाई। और गाइज मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये पहली बार ऐसे हम हल लगा रहे हैं बैलों के साथ। इसके बाद गाइज एक बार और करेंगे हम लोग, जब बारिश हो जाएगी ना उसके बाद फिर मक्की बोनी है। ये पहले ऐसे है, मतलब कि इसके ऊपर ना अच्छे से बारिश हो गई ना तो ये मिट्टी घुल जाएगी बारिश में, तो फिर उसके बाद गाइज मक्की बोएंगे। तो ये पहले बार मतलब ऐसे ही है। तो चलिए गाइज ये वाला खेत कर लेते हैं हल से, उसके बाद फिर इनको खोल देंगे क्योंकि ऊपर से काफ़ी ज़्यादा बारिश आ गई है। देखिए गाइज कुछ ऐसे करते हैं हमारे इधर काम पहाड़ों में, मतलब ये करना है कि ऐसे मिला के करना है पूरा। कर दिया खेत, बाकी ऊपर से काफ़ी ज़्यादा बारिश आ गई है। तो अभी मैं जा रहा हूँ गाइस बकरा लेने। चल चल चल, चलो चलते हैं जल्दी जल्दी से घर यार, चल चल तेरी। और दोस्तों आज ना देखो घर वालों ने प्याज भी वो कर दिया। गाइस मैं तो दोपहर को एडिटिंग कर रहा था और घर वाले ये काम कर रहे थे, मतलब सही है यार, इतना प्याज निकल गया छोटे से खेत से, क्या ही उम्मीद कर सकते थे। और सही है यार, इतना प्याज बहुत है, ये इन लोगों के लिए एक साल का तो गुजारा हो ही जाएगा इनका। फाइनली गाइस अभी रात का टाइम हो गया और इतनी ज़्यादा यार बारिश हुई है ना, मतलब अभी भी इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है बाहर। भाई मैं मज़े से अपने बिस्तर में लेटा हूँ क्योंकि खाना तो मेरे को खाना नहीं है। और गाइस आज घर वाले बना रहे हैं, मैं आपको दिखाता हूँ जाके। गाइस आज बनाया घर वालों ने ये मस्त पकौड़े और चाय। आज इन लोगों ने सोचा कि आज इन लोगों ने गाइस सोचा कि जोनी तो खाएगा नहीं और हम लोग खा लेते हैं, नहीं तो फिर जोनी खा जाएगा सारे।
जोनी ने नहीं खाने।
हैं दादी, यही सोचा था ना?
हाँ।
हैं?
मैंने सोचा मैं कल रखा था बेसन वाला।
हाँ खाओ फिर। तो चलिए गाइस अपनी चाय पीते हैं और काफ़ी ज़्यादा ठंड हो रही है भाई, आज मेरे को लग रहा है कि रजाई लेके सोना पड़ेगा मेरे को यार। तो चलिए अपनी चाय पीते हैं। तो गाइज आज के व्लॉग को मैं इधर ही रोक रहा हूँ। तो I hope कि आपको हमारा आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी भाई आपको मिलेगा कल आपसे एक और नए व्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, हर हर महादेव, जय माता दी।